बारत और श्री लंका के बीच कोलम्बो में हुए चौथे वनडे में भारत की ओर से शार्दुल ठाकुर ने डेब्यू मैच खेला इस मेच में उन्होंने 26 रन देकर एक विकेट लेते हुए करियर की अच्छी शुरुआत की हाला किल मैच के दौरान उन्हें देखकर क्रिकेट फैंस नाराज हो गए और अपनी नाराजगी को सोशल मीडिया पर जाहिर भी किया दरसल फैंस शार्दुल को 10 नंबर की जर्सी पहने देखकर नाराज थे शार्दुल ठाकुर ने अपना डेब्यू मैच दस नंबर की जर्सी पहन कर खेला जिसके बाद उन्हें सोशल मीडिया पर इंडियन फैंस के गुस्से का सामना करना पढ़ा दरसल मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंडुल कर 10 नंबर की जर्सी पहन कर खेलते थे और इस नंबर से क्रिकेट फैंस को emotional attachment है इसी वज़े से जब फैंस ने उन्हें इस नंबर की टी शर्ट पहने देखा तो वे नाराज हो गए और तरह तरह के कमेंड्स लिखते हुए उन्ह मैं दोबारा ये जर्सी न पहनने की सलहा दी मैच के बाद जब शार्दुल ठाकोर से 10 नंबर की जर्सी पहनने के बारे में पूछा गया तो इस वज़े का खुलासा करते हुए उन्होंने बताया मेरी बर्थ डेट का टोटल नंबर 10 है इसलिए मैंने इस नंबर की जर्सी पहनी थी बता दे कि शारदुल का जन्म 16 हक्तूबर angef को हुआ था इसमें शामिल सभी नमबर्स को जोड दें एक पलास छे पलास एक पलास शुन्निय पलास एक पलास नौ पलास नौ पलास एक तो उसका टोटल दस होता है बता दे कि शारदुल का सेलेक्शन पिछले साल विंडीज टूर के दौरान भी हुआ था लेकिन तब उन्हें खेलने का मौका नहीं मिल सका था इसके अलावा भी सचिन और शारदुल में कुछ समान ताये हैं दोनों का शौर पॉम नामेस्टी है वहीं दोनों का तालुक भी मुंबई से ही है श्री लंका के खिलाव सीरीज के चाओ थे वन अडे में डेब्यू मैच खेलते हुए शारदुल ने साथ ओवरों में 26 रन दे कर एक विकेट लिया सबसे आज बात ये है कि उन्हें उनके वन अडे करियर का पहला विकेट भी 10 वी बॉल पर ही मिला